मित्रो आप सभी लोगों की बीच उपस्तित हुआ हूं मित्रो आज का जो वीडियो है वह हम 36 गड़ के रायड़ जीला से लाएं हैं वहां से सिव्दत्तगरिया एवम उनका पूरा परिवार लोहे के साथ आग पर काम करता है लोहे से आफजार बनाता है और उनका मुख वेवसाइ यही लोहे से ही है जो अगरिया आदिवासी की सान्स्कुर्ती परंपरा है ने उसी को अपनाया हुआ है और उसी पर काम करता है तो ये वीडियो आज हम रायगर सिलाए है मित्रो संपूर अगरिया अदिवासी को इसमें हमने कवर किया है संपूर अगरिया अदिवासी के बारे में इस वीडियो के माद्धम से जानकारी देने का प्रयास किया है उमीद आपने अभी तर्स सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हम इस तरीके के रोचा का वरेतिहासिक वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे आ मित्रों और यदि वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिएगा और अपने सुजाती मित्रों में फ्रेंडों में सेयर कर दीजेगा और कमेंट बाक्स में जरूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी तो मित्रों चलिए हम वीडियो सुरू करते हैं कि दोस्तों जैसा कि आपको ग्याती है कि यह जो आज का वीडियो है यह वीडियो हम 36 गड़ राज्जी के राय गड़ जीला से नाये हैं इसमें आपको सिव्धत्तगरिया यह उनका पूरा परिवार लोहे के साथ आग पर काम करता हुआ नजर आया है मित्रों अगरिया के बारे में संभा होता है आप सभी को गया आती है कि अगरिया दिवासी वह संदाय है जिन्हों इस दुनिया को इस लोहा जैसे चमतकारिक धादू से परिच्चे कराया और अगरिया समाज जो है अगरिया समुझाय जो है पूल से ही इस कि यह समुझाय लौव का प्रडङण करता है आ रहा है और आप वीडियो में देख सकते हैं कि कि तरीके से अगरिया दिवासी लोहे के साथ कांप पर आक divासी लोहे शूरा भाइब करता है एक इनकि जीवन सहली होती码 है काफी महनती होते है और ब्योसाय के मोजणा शुरा है अाज भी अगर आदिवासी निम्त तरफ उपनाया हुआ है जो अपस़स्ती को पूरी यह प्रवर्बंग करते हैं तो वही परफ्परा किसे लोहे को बर्म करते हैं और किस तरही के से उसको आकार देने का कार करते हैं अगर या जिवासी की संस्क्रति और फेचान कि मैं बात करतम हूं तो मत्रदेश, स्थिछवार भिहार, उरीसा भी उस्ते ऐसे साथ में जो है वहां जो है अगर यह आजिवासियों को लोहार के नाम से जाना जाता है चुकि मैं इस वीडियो के माद़म से जैसा कि आप स्क्रीन पर देख भी पा रहे हैं कि अगर यह आजिवासियों के परिवार लोहे पर काम करता हुआ नजर आ रहा है उनका पूरा जीवन सेली आपको इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि यह कितना मेनती होती है लेकिन इनकी जो रहन सेली की बात है तो उनको कई छेत्रों में चुकि अगर यह लोहे का कार करता है तो उनको लोहार कर दिया जाता है लेकिन उनको लोहार की Category में लेकर जाना ये थोरा सा नैवचीद नहीं लगता है चुकि अगर यह जो है अगर यह एक अदिवासी की सीरी में आता है और लोहार यह अलग सीरी में आता है अगर यह अदिवासी भारत के कार्ष्ट के जाती के काल character Ofanit एक में आता है उस इस्तिती में अगर यह को लोहार की काटेगरी में लेकर जाना नयाचित नहीं कहलाता है मित्रो इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि यह किस तरीके से लोहे के साथ काम करते हैं आकार देते हैं इस वीडियो में आप देख सकते हैं अगर यह आधिवासी काफी महनती होते चुकि इनके बेहुसाइब अगर अगर आधिवासी चुकि अगर प्रगंग रहे। लेकिन इस समय भी मुरतमान में भी लॉक अ प्रग्रम कई शेत्रों में होता है लेकिन कई बहुत सारे गरिया जिवासी जो है लोहे के समक्री बना करके और उसको अपने जिस छेत्र में हो रहते हैं वहां के लोहों को लोहे का समक्री प्रदान करके अपने ब्युसाय और अप करते हैं यह आप इस वीडियो में देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर जो नजर आ रहा है यह सिद्ध दगरिया यह उनका पूरा परिवार जो घिराय गड़ जिले से हैं इनका संपूर बेवसाई लोहे से जुड़ा हुआ है यह लोहे की समगरियों का निर्मान करके और उस हेत समगरियों के बारे में बात करता हूं तो अगरिया संभूत अगपर काम करने वा लोगों से हैं ऐस вз संभूत то इसके बाद अपने काम पो करना तो क्या हैori्च से जुड़े होते हैं इसलिए इनको माना जाता है कि इंकर जो है इनकी उत्पति आग से हुई है इनके अगर यह जो संघाय है अगर यह जो संघाय का जो मुख दो देवता होता है अगर यह संघाय के शेतक की बात करते हैं तो दिन्दावरी जीला मत्रदेश की दिन्दावरी जीला से नेतर हाट तक इनको रेखांकित किया जा सकता है देखा जा सकता है और इसके साथ सकताह Всimana में सतत लगे रहते हैं जिसे इंकी जीवन से लीग दूसरों से इनकोलग बनाती है वारत में तो हारि ओर और देश दक्र्देश में जारिक्षा पिहार में उडिशा में उत्तर प्रदेश में पस्चिन बंगाल में ऐसे खई छेत्रों में आपको गरिया मिलेंगे अगर यह के सांसा आप में बात करना चाहूँ है मित्रो असुर संदाए की असुर संदाए जो है अगर यह और असुर संदाए दोनों एक ही वनसाज है दोनों ही लोहे का कार करते हैं दोनों ही लाव प्रगलन का कार करते थे आज भी कई छेत्रों में भारत के कई छेत्रों में मत प्रदेश की सीधी जिला में और सूरश पूर्जिला शक्तिसगर राज्ज में और ऐसे जस्पूर में और आपको बता दें जहार खंड में उत्तर प्रदेश में बिहार में पस्ची मंगल में ऐसे आपको अगर यह आदिवासियों असरों के बहुत सारी इतिहासिक जानकारिया मिल जाएंगी आज भी वहा है कि और अविक्टीक की बात यह है कि अगर यहा संगदाएं अपने अस्थित्तु की पहँचान में सतट प्रियास कर रहा हैppo कर ते मतलब यह है दो जोटावश्टों आप वीडियो में देख सकते हैं वीडियो दिखाने का अर्थ मेरा ये है ये आप देख सकते हैं अगर ये समधाय का जो आउजार है वो किस तरीके का होता है कितने पाउंड का हो सकता है आप अंदाजा लगा सकते हैं ये किस तरीके से पकड़ते हैं किस तरीके से घंच लाते और किस तरीके से कोई समग्री का निर्मार कर रहे हैं आप स्क्रीट पर देख सकते हैं यह वीडियो लाने का अर्थ यही है कि आप लोगों को मैं अगर यह अधिवासी के कुछ मतलब चलते फिरते हैं वास्त्विक लाइव कारियों से मैं आपको वाउगत करा सकूँ मैं आप काम कैसे दिवासी चीयां दोस्तों जैसा कि आप बिस्क्रीट पर देख रहे हैं अगर यह अगर इस तरीके ना इस थान 방र सथ मिधार रहे हैं आप वीडियों में देख सकते हैं तो सब्सक्रात की दो कि सब्सक्राइए केutzि संभुन ही है निको प्राकृतिक देन के पूर वजब से इनको मिलती है मित्रो जादा तो अगर्या दिवासी के बारे में आप सथी कौवत ही होगा और यही कहुंगा कि अगर्या दिवासी की संस्कृति सब्धता के बारे में बहुत सारे जो बड़े-बड़े भधियानिक्स हैं बहुत बड़े-डॉक्तर शाइटिस्ट हैं इन कीक वारे में अपने लेख में अपने सिर्दिया बढ़ें कि अगर ये अजिवासी आज इतिहासिक यूगों से जोकियादी जाती की पर जाती है इतिहासिक काल से लौ प्रग्मन का कार करता है लोहे पर कार करना इनका बेवसाय है और लोहे से यूड़ा हुआ इनकी पूरी संस्कृती होती है इतल यह एकने पूरी जीवन कर्फं में पाल में अधिक से अर्द्थाइप गोल सज्पाइब ब्रीभ्र्त में सिर्म. उनका जीवन अभे रही हnousगा प्रेटाय होता है वह जंगलमें जाते हैं two Olympics कर चुमिक होस्ति उनकい पार यह जा चाहिए है जलाने के बाद उनको कोले में तब्दील करके पुन्य गर लाना वास्ताव में बहुत एक महनत भराकार है, जो हमकर स oily चलता रहती, काफी महनत बुर्ण होते हैं, तो देव्मित्रो जीसा बोना कि पता दूम हम आज जो वीडियो को हम खती पूरा परिवार आपको आल लोहे पर लोहे के साथ आप पर काम करता हुँ नजरा अब लोहे से अवजार और समग्रियों पर दिर्मार करके अपने आस-पास के छेत्रों में अपने दे करके व्योंषाई स्वरूप अपने जीवनियापन कर रहे हैं तो मित्रो मुझे उमीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और यदि मित्रो अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो एक वीडियो को एक लाइक कर दीजेगा और अपने लोगों में सेयर कर दीजेगा और मित्रो यदि आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बूलिएगा क्योंकि हम इस तरीके की जानकारिया एतियासिक जानकारिया आप लोगों के बीच में लाते रहेंगे तो मित्रो स्वस्त रहें सुरक्षित रहें और अपना ख्याल रखें तो मित्रो आज के लिए धन्यवाद